नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी ठीक होंगे। तो सातवें चरण से संबंधित एक नए अपडेट के साथ हम फिर से हाजिर हैं। तो हमारे चैनल total news 24 four hour one को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन एक्टिव कर लीजिए। तो दोस्तों, सातवें चरण को लेकर अभ्यर्थियों में ये जिज्ञासा बनी हुई है कि उनका मेधा अंक जो है सिक्सटी रेशियो फोर्टी के आधार पे जो निकल कर आ रहा है, किसी का सिक्सटी परसेंट तो किसी का फिफ्टी एट परसेंट तो किसी का सिक्सटी थ्री परसेंट, क्या इसके आधार पर उनका चयन हो पाएगा? तो मैं आपको बता दूँ दोस्तों, एक सर्वे के मुताबिक हमने 6000 लोगों का लगभग यहाँ पे डाटा इकट्ठा किया है। उसके आधार पर हमें पता चला है कि कितने अभ्यर्थी जो हैं वो कितना कितना मेधा अंक ला रहे हैं। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, पहले हम आपको बता दें कि बावन से साठ परसेंट लाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या जो है दोस्तों वो तेरह परसेंट है। वहीं हम बात करें दोस्तों जो सिक्सटी वन से लेके सिक्सटी फाइव परसेंट के बीच आने वाले अभ्यर्थियों की संख्या तैंतीस परसेंट है। वहीं हम बात करें दोस्तों तो सिक्सटी सिक्स से सेवेंटी परसेंट के बीच लाने वाले मेधा अंक 28 परसेंट अभ्यर्थी हैं। वहीं 71 से 75 के मध्य लाने वाले मेधा अंक 17 परसेंट अभ्यर्थी हैं। वहीं 76 से ऊपर लाने वाले शिक्षक अभ्यर्थियों की संख्या 8 परसेंट है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं ये आंकड़ा 6000 लोगों का वोट यहाँ पे हुआ है। इसके आधार पर हमने जो सर्वे किया है उसमें हमें मिला है कि अधिकतर अभ्यर्थियों की संख्या जिनका कि मेधा अंक 61 से 65 परसेंट के बीच है वो है 33 परसेंट। तो बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है। 60 रेशियो 40 के आधार पर जो भी आपका चयन के लिए मेधा अंक बन रहा है वो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट में बताएँ कि आपका मेधा अंक कितना बन रहा है दोस्तों। तो देख सकते हैं इस वीडियो को और आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि सातवें चरण में 33 परसेंट अभ्यर्थी यानी कि सबसे अधिक अभ्यर्थी ऐसे हैं जो 61 से 65 परसेंट के बीच जिनका मेधा अंक आ रहा है। तो मैं आपको इसके साथ एक और जानकारी दे देता हूँ कि कुछ ज़िलों की रिक्तियाँ भी यहाँ पे स्पष्ट हुई हैं। तो चलिए दोस्तों वो भी हम देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, सातवें चरण के लिए रिक्त पद लगभग आ रहे हैं, किस प्रकार से हैं तो आप एक बार देख लीजिए। कटिहार की हम बात करें तो 4300 है। वहीं नवादा की बात करें तो यहाँ पे 3300 है। औरंगाबाद की हम बात करें दोस्तों तो 4000 है। मधेपुरा की बात करें तो 3000 है। मुजफ्फरपुर में तीन हज़ार नौ सौ सतासी रिक्त पदों की संख्या है। किशनगंज की हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार हज़ार रिक्त पद आए हुए हैं। वहीं खगड़िया में तीन हज़ार चार सौ अठासी है। वहीं हम बात करें दोस्तों समस्तीपुर में तो समस्तीपुर में रिक्त पदों की संख्या जो आ रही है दोस्तों वो आ रही है दो हज़ार नौ सौ इक्यासी। वहीं बेगूसराय की हम बात करें दोस्तों तो एक हज़ार दो सौ सेवेंटी नाइन है। वहीं हम बात करें भागलपुर की तो एक हज़ार दो सौ है। वहीं रोहतास की बात करें दो हज़ार आठ सौ है। सहरसा की बात करें तो तीन हज़ार दो सौ छियासठ है। शेखपुरा में दो हज़ार दो सौ है। बक्सर में देखिए दोस्तों चार हज़ार है। दरभंगा में चार हज़ार पाँच सौ है। तो जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको दिखा दिया है कि ये रिक्तियाँ हैं जो कि सातवें चरण के तहत आ रही हैं। कुछ ज़िले ऐसे हैं कटिहार, नवादा, औरंगाबाद, मधेपुरा, मुजफ्फरपुर, किशनगंज, खगड़िया और समस्तीपुर। तो देखिए दोस्तों, हमने आपको बता दिया है कक्षा एक से पाँच के अंतर्गत शिक्षक अभ्यर्थियों की जो मेधा अंक बन रही है वो कितनी है वो आप देख सकते हैं। तैंतीस परसेंट मेधा अंक इन अभ्यर्थियों का बन रहा है। तो मैंने आपको जानकारी यहाँ पे दे दी, आप अपना मेधा अंक हमारे साथ ज़रूर शेयर करें और ज़रूर बताएं दोस्तों कि आपका मेधा अंक कितना है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। पसंद आए तो दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।